नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल NKJ Creations पर आपका स्वागत है जीवन को स्वस्थ बनाने के लिए दादी नाने की बताई हुई कुछ जरूरी बातें बच्चों को रुजाना किस्मिस खिलाने से उनका सरी स्वस्थ रहता है नमबर दो, सुबा देर तक सोने से आपकी परशनाल्टी और कार्य छमता पर गलत असर पड़ता है अधिक सोने से बेचैनी, सीरदर, आलस, सरीर में घर कर जाता है जो आपके काम करने की छमता को प्रभावित कर सकता है नमबर तीन, ज्यादा गरम खाना खाने से आपके पेट को नुकसान हो सकता है दरसल पेट के अंदर की तवचा काफी नाजुक होती है जो की ज्यादा गरम भोजन सह नहीं पाती है जिसके चलते आपके पेट में जनन, गर्माहट और दर्द हो सकता है जिसकी वज़ा से आपको कई और दिक्कते भी हो सकते हैं इसलिए ज़्यादा गरम खाने-खाने से बचना चाहिए नमबर चार यदि आपको अक्से सीर में दर्द राता हो तो आप पलग का सेवन ना करें नमबर पाँच अगर आपको लूज मोशन की दिक्कत हो तो एक चमच इस अब गोल को दही में मिला कर खाएं इससे पेट खराब में बहुत ही जल्ली आराम मिल जाता है नमबर च्छे यदि आप जोडों की समस्या से परिसान हैं तो सरसो के तेल में लहसुन के तीन से चार कलियां काली होने तक पकाले और हलका गुर्णूना होने पर पूरे सरीर पर मालिस करें इससे जोडों के दर्द में आराम मिलता है नमबर साथ तुलसी के बीच को पानी में भीगो कर सेवन करने से मानसिक तनाव कम होता है और यह सरीर के लिए भी बहुत ही फैदेमन्द होती है नमबर आट बच्चों को खाली पेट दही खिलाने से उनका दिमाग तेज होता है और सरीर में खून की कमी कभी नहीं होती है नमबर नौ उबले हुए चने की रोटियां और भूने हुए चने खाने से आराम मिलता है नमबर इक आरा अगर सर्दी में बुखार हो रहा है तो एक ग्राम अजवाईं कपड़े में बांध लें और उसे पोटली में बांध कर सुगें इससे आराम मिलता है नमबर बारा यदि आपका पेट लगातार मोटापे की तरफ बढ़ रहा है तो चीनी, सफेद चावल और मैदे से बनी हुई चीजों का सेवन कम से कम करें नमबर तेरा यदि आपको बेचैनी और ठकावट महसूस होती है तो अनार के जूस में नीमो मिला कर पियें नमबर चोदर रोजाना रात को सोने से पहले चेहरे पर गुलाब का अर्क लगाने से चेहरा जंदी बुठा नजर नहीं आता है नमबर पंदरर मेथी के पत्तों को पीस कर चेहरे पर लगाने से मुहासे और दाल धब्बे मिट जाते हैं और इससे चेहरा गुलो करने लगता है नमबर सोला यदि चावल खाने से आपको बधजमी की समस्या राती है तो चावल खाने के बाद थोड़ा सा निम्बू का खटा मिठा अचार चक लें नमबर सत्रा आप किसी पार्टी या फंक्सन में जाने से पहले चेहरे पर इस्टांट ब्लू चाते हैं तो संत्रे के छिलकों का पाडर दूद में मिला कर 10 से 15 दिन तक चेहरे पर लगा कर रखें और सुखने के बाद हलके हाथों से रगड़ कर चेहरे को धोले इससे चेहरे पर एकदम नाया निखार आता है नमबर 19 अगर बुखार हो रहा हो तो हिंग को पानी में मिला कर हाथ पर लगाने से बुखार में अराम मिलेगा नमबर 20 अगर आपको रात को नींद नहीं आती है तो रात को सोने से पहले हलके हलके हाथों से तेल से सर की मसाज करें आपको नींद आने लगेगी नमबर एक केस अगर आपको बार बार हिचकी आ रही है तो थोड़ी सी हिंग को गरम करके सुगे इससे आपको हिचकी नहीं आएगी अगर आपकी नाक से खून बाता है तो एक छोटे से मिटी के बरतर में मिस्री और बदाम को अलग-अलग भिगो दें और फिर अगले सुबा बदाम के छिलके हटा कर मिस्री और बदाम का पेष्ट बना लें और सुबा-सुबा उनका सेवन करें यह सरीर में इतनी ठंड़क देता है कि आपके नाग से खुणाना बंद हो जाएगा अगर आपको चीचक के दाग हैं तो आप इन पर रोजाना नारियल के तेल से हलके हाथों से मसाज करें जो महिलाएं कमर बंद पहनती हैं उनको कभी भी कमर दर्द की दिक्कत नहीं होती है और उनका डाइजेस्टी सिस्टम भी सही रहता है दातों में अगर पीलापन हो तो नमक के पानी से कुला करें इससे दातों का पीलापन दूर हो जाएगा यदि आपके दात में दर्द है तो एक लॉंग अपने दात में रख ले इससे दात दर्द में अराम मिलेगा पालक, मेथी और सरसो इनको सुखनी से बचाने के लिए इनको अलग-अलग पॉल्थीन बैग में रखे जो रोड भिंडी का सेवन करते हैं उन्हें दिल की बिमारियों का खत्रा कम हो जाता है अगर आपके सरीर में दात खाज खुजली और फोड़े फूंसी हो रहे हैं तो आप सुबह नीम की पतियां जरू चबाएं इससे आपका खुण साफ होगा और आप सभी बिमारियों से दूर रहेंगे यदि आपके सरीर में कहीं भी कट लग गया है तो वहाँ पर हल्दी का लेप लगाएं इससे आपका खुण बहना बंद हो जाएगा और यह घाव को भी जल्दी भर देता है 31. मूली के पत्ते खाने से पेट की परिसानी खत्म हो जाती है 32. पानी में अद्रा को बाल कर पीनी से जोडों के दर्द में आराम मिलता है 33. यदि आप रोजाना इलाइची का सेवन करते हैं तो इससे एसीडीटी अपच पेट में इंठन की समस्या नहीं होती है 34. यदि आपको रात में सोती समय डरावने ख्वाब आते हैं तो अपने बिस्तर को रोजाना ज़ाड कर सोया करें 35. यदि आपको पेट में सूजन की समस्या है तो खाली पेट अनार खाएं इससे सूजन जल्द ही खत्म हो जाएगी 36. एलेवरा को बीच में से काट लें और फिर अपने चेहरे पर 5 मिनट तक रोज रात को सोती समय मालिस करें और सुबा उठ कर चेहरा धोले 37. यदि आप रोजाना ऐसा करते हैं तो इससे चेहरे के दाग धबे और जाईया दूर होकर चेहरे पर गुलुआने लगता है 37. अगर आप तील के तेल में लहसुन की कलियां पीश कर सरीर पर मालिस करते हैं तो इससे ठंडे जुकाम खासी, कफ और हड़ियों के दर जैसी समस्याओं में आराम मिलता है 38. जो अरते सर्दियों में दूध में जैतून का तेल मिलाकर अपने चेहरे पर मसाज करती हैं तो इससे उनका चेहरा सौफट और चमकतार बना राता है साथ ही दूध और जैतून के तेल से हाथ पेरों की मालिस करने से हाथ पेर नहीं भटते हैं 49. अगर बच्चों का पढ़ाई में मन नहीं लगता है या दिमाग कमजोड है तो आप रोजाना बच्चों को थोड़े से चने खिलाए इससे उनका दिमाग भी तेज होगा और पढ़ने में भी मन लगेगा आप चने के साथ थोड़ा सा गुड़ भी खिला सकते हैं 40. अगर आपके सरीर में आईरन की कमी है तो आपको रोज पोहे खाने चाहिए 41. जो अरते पैरों में चान्दी की पहल पहनती हैं उनकी हड़ियां मजबूत रहती हैं और पैरों का दद भी गयब हो जाता है 42. अगर काले जीरे के तेल से मसाज करेंगे तो हड़ियां मजबूत बनी रहेंगी 43. यादि आप वजन कम कर रहे हैं तो खाने में जैतून के तेल का इस्तेमाद जरू करें दोस्तों आपको यह जनकारी कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में जरू बताएं और अगर आपको यह जनकारी अच्छी लगी हो तो विडियो को लाइक और सेर जरू करें और इसी तरीके की विडियो देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के बटन को दबाना बिल्कुल भी नहीं भूलें धन्यवाद दोस्तों